नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है राजस्थान रोयल्स ने इतिहास रच डाला है राजस्थान रोयल्स के बलेबाजों ने चिने सुपर किंग्स के खिलाफ शांदार बलेबाजी की और छकों की बरसात कर दी छक्कों के मामले में राजस्थान रोयल्स ने एक रिकॉर्ड कायम किया है दरहसल चनेई सुपर किंग्स के खिलाफ राजस्थान ने एक पारी में 17 छक्के लगाए हैं मतलब कि कुल 102 रन सिर्फ छक्कों से ही आये हैं चनेई के गेंदबाजों की जम कर पिटाए हुई खासकर तेज गेंदबाज लुंगी एंगीडी ने सबसे ज़्यादा 56 रन लुटाए जबकि स्पीनर प्यूश चाबला ने 55 रन खर्च कर दिये संजू सेमसन ने राजस्थान रोयल्स की तरफ से महज 19 गेंदों पर आतिशी अरदश्य तक जड़ दिया तो कप्तान स्टीव स्मीथ ने 79 रनों की पारी खेली तौस हारने के बाद राजस्थान रोयल्स की टीम ने स्कोर बोर पर 216 रन टांग दिये इस दोरान संजू सेमसन ने विश्फोटक बलेबाजी करते हुए महज 32 गेंदों का सामना करते हुए 74 रन ठोक डाले इस दोरान उन्होंने 9 छक्के और 1 चौका भी लगाया वैसे अब तक इस सीजन में 3 ही मुकाबले खेले गए हैं लेकिन 4 मुकाबले में ही सबसे बड़ा स्कोर बन गया टूडामेंट में पहली बार किसी टीम ने स्कोर 200 के पार पहुँचाया निर्धारित 20 ओबरो में राजस्थान ने 7 विकेट गवा कर 216 रन बनाए इससे पहले मुंबई ने पहले मैच में 162 रन बनाए थे जबकि दूसरे मैच में दिल्ली ने 157 रनों का स्कोर खड़ा किया था वहीं तिसरे मुकाबले में बैंगलोर ने 163 रन बनाए थे राजस्थान की टीम ने UAE में खेले गए IPL का सबसे बड़ा स्कोर भी बना डाला है इससे पहले पंजाब की टीम ने UAE में 206 रनों का स्कोर साल 2014 में बनाया था इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ